नमस्कार, उत्तर प्रदेश के राजपाल, स्रीमती आनंदिमेन पतेल जी, केंद्रिय मंत्रि मंदल में मेरे साथी, स्री हर्दिप स्रीम पूरी जी, उत्तर प्रदेश के लोक पूरिय मुख मंत्री, स्रीमान योगी आदित्यनाथ जी, यूपी सरकार में मंत्री, चौदरी उदयभान सीं जी, डॉक्टर दीयस दर्मेश जी, संसद में मेरे साथी, स्री प्रफजर एस्पेशनी बगेल जी, स्री राजकुमार चाहर जी, स्री हरिद्वार दूबे जी, अन्यत जन प्रतिनितिगन और आगरा के मेरे प्यारे भाईयों और बहनों, आप सभी को मेट्रो का काम शुरू होने पर बहुत बहुत बधाई, आगरा के पास बहुत पुरातन पहचान तो हमेशा रही, अब इसमें आधुनित्ता का नया आयाम जुड़ रहा है, सैकडो वर्सों का इतिहास संजोये ये शहर, अब 21 सदी के साथ कदम ताल मिलाने के लिए तैयार हो रहा है, भाईयों और बहनों, आगरा में स्मार्ट सुविधाएं विक्सित करने के लिए पहले ही लगभग एक हजार करोड रुपिये के प्रोजेक्स पर काम चल रहा है, पिछले साल जिस कमार्ड एन कंट्रोल सेंटर का सिलान्यास करने का मुझे सोभागी मिला था, वो भी बनकर तैयार है, मुझे बताया गया है कि कोरोणा के समय में ये सेंटर बहुत उप्योगी सिद्ध हुआ, अब आठ हजार करोड रुपिये से अधिक का ये मेट्रो प्रोजेक्ट आगरा में स्मार्ट सुविधाओं के निर्मार्ट से जुड़े मिशन को और मजबूत करेगा, साथियों, बीते छे सालों में यूपी के साथ ही पुरे देश में जिस स्पीड और स्केल पर मेट्रो नेट्वर्क पर काम हुआ, वह इस सरकार की पहचान और प्रतिबद्धता दोनों को दर्शाता है, 2014 तक देश में लगभग सबाद 200 किलोमेटर मेट्रो लाइन आपरेशनल हुई थी, साल 2014 के बाद के छे बर्शों में देश में साड़े 400 किलोमेटर से जादा मेट्रो लाइन देश भर में आपरेशनल हैं, और लगभग 1000 किलोमेटर मेट्रो लाइन पर तेज गती से काम भी चल रहा है, आज देश के 27 शहरों में मेट्रो का काम या तो पूरा हो चुका है, या फिर काम अलग अलग चरणों में है, यूपी की ही बात करें, तो आगरा मेट्रो सुविदा से जुड़ने वाला ये यूपी का सात्वा शहर है, और इनके बीच एक और बात बहुत विशेस है, देश में सिर्फ मेट्रो रेल नेट्वर्क ही नहीं बन रहे हैं, बल्कि आज मेट्रो कोज भी मेक इन इंडिया के तहट भारत में ही बन रहे हैं, यही नहीं, जो सिगनल सिस्टिम है, उसका भी पूरी तरह से भारत में ही निर्माण हो, इस पर भी काम चल रहा है, यानि अब मेट्रो नेट्वर्क के मामले में भी भारत आत्मन्दिर भर हो रहा है, भाई और मेनों, आज के नए भारत के सपने, उतने ही बड़े हैं, उतने ही विराट हैं, लेकिन सरफ सपने देखने से काम नहीं चलता, सपनों को साहस के साथ पूरा भी करना पड़ता है, जब आप साहस के साथ, समर्पन के साथ आगे बढ़ते हैं, तो कोई भी बाधा आपको रोक नहीं सकती, भारत का सामान्य युवा, भारत के छोटे शहर, आज यही साहस दिखा रहे हैं, यही समर्पन दिखा रहे हैं, बिस्वी सदी में जो भूमिका, देश के मेट्रों सहरों ने निभाई, उसी भूमिका को विस्तार देने का काम, अब हमारे आगरा जैसे छोटे शहर कर रहे हैं, छोटे शहरों को आत्मंदिर भर भारत के दुरी बनाने के लिए ही, अनेक विकास पर बहुत ज़्यादा जोड़ दिया जा रहा है, पस्चिमी उत्तर प्रदेश के इन शहरों में तो हर वो चीज है, जो आत्मंदिर भरता के लिए हमें चाहिए, यहां की भूमी, यहां के किसानों में अपार सामर्त है, पशुधन के मामले में भी ये खेत्र देश में अग्रणी है, ऐसे में यहां डेरी और फूर्ट प्रोसेसिंग से जुड़े उद्योग के लिए बहुत संभावनाए हैं, इसके अलावा एक छेत्र, सर्विस सेक्टर और मैनुफेक्टरिनी सेक्टर में भी आगे बढ़ रहा है, साथियों, आधुनिक सुविधाय मिलने से, आधुनिक कनेक्टिविटी मिलने से, पस्चिमी उपी का यह सामर्थ और बढ़ रहा है, देश का पहला रैपिड रेल ट्रांस्पोर्ट सिस्टिम, मेरट से दिल्ली के बीच बन रहा है, दिल्ली मेरट के बीच, 14 लेन का, 14 लेन का एक्सप्रेस वेबी, जल्द ही इस ठेत्र के लोगों की सेवा देने लगेगा, पस्चिमी उत्तर प्रदेश के अनेक जीनों को जोड़ने वाले गंगा एक्सप्रेस वेबी को योगी जी की सरकार पहले ही स्विकृति दे चुकी है, यही नहीं, यूपी में दरजनों एरपोर्ट को रीजनल कनेक्टिविटी के लिए तैयार किया जा रहा है, इसमें भी अधिकतर पस्चिमी उत्तर प्रदेश में है, ग्रेटर नौएड़ा के जेवर में आधुनिक बिश्वस्तरिया ग्रीन फिल्ड आरपोर्ट से तो इस पूरे ख्षेत्र की पहचान पूरी तरह बदलने वाली है, साथियों देश के इंफ्रासेक्टर की एक बहुत बड़ी दिक्कत हमेशां से ये रही थी कि नए प्रोजेक्स की गोश्णा तो हो जाती थी, लेकिन इसके लिए पैसा कहां से आएगा, इस पर बहुत ध्यान नहीं दिया जाता था, इस वज़े से प्रोजेक्स बर्शों तक लटके रहते थे, उनमें काम की रप्तार बहुत दीमी होती थी, नाम मत्र का काम होता था, हमारी सरकार ने नई परियोजना की शुरुवात करने के साथ ही उसके लिए आवश्यक दनराशी के इंतजाम पर भी उतना ही ध्यान दिया है, कनेक्टिविटी और आधुनिक इंफास्ट्रक्चर पर जीतना आज देश में खर्च किया जा रहा है, उतना पहले कभी नहीं किया गया, अब नेशनल इंफास्ट्रक्चर पाइप्लाइन प्रजेक के तहट सो लाख करोड रुप्य से अधिक खर्च करने की भी तैयारी है, मल्टी मोडेल कनेक्टिविटी इंफास्ट्रक्चर मास्टर प्लान उस पर भी काम किया जा रहा है, कोशिश यह है कि देश के इंफास्ट्रक्चर को बहतर बनाने के लिए पूरी दुनिया से निवेश को आकर्शित किया जाए, इन्फास्ट्रक्चर और रियल एस्ट्रेट पोजेश में इन्वेस्ट में विदेशी निवेश को आसान बनाने के लिए भी हर जरूरी कदम उठाए जा रहे हैं साथियों बहतर इन्फास्ट्रक्चर बहतर कनेक्टिविटी का सबसे अधिगलाब हमारे टूरिजम सेक्टर को होता है मेरा यह हमेशा से मत रहा है कि टूरिजम एक ऐसा सेक्टर है जिसमें हर किसी के लिए कमाई के साधन है कम से कम निवेश में अधिक से अधिक आमद नी टूरिजम के माध्यम से संब्व है इसी सोच के साथ देश लोकल टूरिजम के लिए भोकल हो इसके लिए अनेक स्तरों पर काम चल रहा है ताजमहल जैसी धरोहरों के आसपास आधुनिक सुविधाई विख्षित करने के साथ ही टूरिष्टों के लिए इस अफ ट्राइविलिंग भी बढ़ाई जा रही है सरकार ने न सिर्व इविजा स्कीम में सामील देशों की संख्या में काफी वृद्धी किये हैं इसके साथ ही होटेल रूम टेरिप पर टेक्ष को भी काफी कम किया है स्वदेश दर्शन और प्रसाज जैसी योजनाओं के माध्यम से भी टूरिष्टों को आकर्सित करने के प्रयास किये जा रहे है सरकार के प्रयासों से भारत अब ट्रावेल और टूरिजम कम्पिटिटिवनेस इंडेक्स में 34 वे नंबर पर आ गया है जबकि 2013 में भारत इसी इंडेक्स में 65 वे नंबर पर रुका पड़ा था आज वहां से इतनी प्रगती हुई है मुझे उमीद है जैसे जैसे करोना के स्थिती सुधर्ती जा रही है वैसे ही बहुत जल्द ही टूरिजम सेक्टर की रोनग भी फिर से लोट आएगे साथियों नई सुविधाओं के लिए नई व्यवस्ताओं के लिए रिफॉर्म बहुत जरूरी है हम पिछली सताब्दी के कानून लेकर के अगली सताब्दी का निर्मान नहीं कर सकते हैं जो कानून पिछली सताब्दी में बहुत उप्योगी हुए वो अगली सताब्दी के लिए बोज बन जाते हैं और इसलिए रिफॉर्म इलगातार प्रक्रिया होनी चाहिए। लोग अक्सर सवाल पूछते हैं कि पहले की तुल्णा में अब हो रहे रिफॉर्म्स जादा बहतर तरीके से काम क्यों करते हैं। पहले की तुल्णा में अब अलग क्या हो रहा है। कारण बहुती सीधा है। पहले रिफॉर्म्स टुकड़ों में होते थे। कुछ सेक्टरों, कुछ विभागों को ध्यान में रख्के होते थे। अब एक संपुर्णता की सोचम से रिफॉर्म्स किये जा रहे हैं। अब जैसे शेहरों के विकास के कोई हम ले ले, शेहरों के विकास के लिए हमने चार स्तरों पर काम किया है। बीते समय से चली आ रहे है समस्यों का समाधान हो। जीवन जादा से जादा सुगम हो। जादा से जादा निवेश हो। और शेहरों की व्यवस्ताओं में आधूनिक टक्नलोजिक आउपियोग अधिक हो। भाईयो और बहनों, रियल एस्टेट सेक्टर की क्या स्थिती थी? इससे हम भली भाती परिचित है। गर बनाने वालों और गर खरीदारों के बीच भरोसे की एक खाई आ चुकी थी। कुछ गलत नियत वाले लोगों ने पूरे रियल एस्टेट को बद्दाम करके रखा था। हमारे मद्दंबर को परेशान करके रखा था। इस परेशानी को दूर करने के लिए रेरा का कानून लाया गया। हाल में कुछ रिपोर्ट जो आई है वो बताती है कि इस कानून के बाद मिडल क्लास के घर तेजी से पुरे होने शुरू हुए हैं। इसी तरह हमारे शहरों में एक और बड़ी समस्या है बड़ी संख्या में खाली पड़े घरों की। यह तम है जब बड़ी आबादी को किराय पर घर मिलने में भी परेशानी होती है। इस समस्या को दूर करने के लिए भी एक मोडल कानून बनाकर राज्यों को दिया जा चुका है। साथियों शहरों का जीवन आसान बनाने के लिए आधुनिक पब्लिक ट्रांस्पोर्ट से लेकर हाउसिंग तक चो तरफा काम चल रहा है। यहां आगरा से ही प्रधानमत्री आवास योजना की शुरुवात हुई थी। इस योजना के तहट शहरी गरीबों के लिए एक करोड से ज़्यादा गर स्विकृत हो चुके हैं। शहर के मद्यमबर के लिए भी पहली बार गर खरीद्य के लिए मदद की जा रही है। अब तक साड़े बारा लाग से जादा शहरी मद्यमबर के परिवारों को भी गर खरीद्य के लिए लगबग 28,000 करोड रुपिय के मदद दी जा चुकी है। अमृत मिशन के तहट देश के सेंक्डों शहरों में पानी, सीवर जैसे इंफा सेक्टर को अपग्रेड किया जा रहा है। शहरों में सार्वजनिक टॉयलेट्स की बहतर सुविदाय हो। बेस्ट मैनेजमेंट की आधुनिक व्यवस्ता हो। बेस्ट मैनेजमेंट को प्रायोरिटी देने के तरीके हो। इसके लिए स्थानिय निकाओं को मदद दी जा रही है। भाईव और भेनों, आज शहरी गरीब को मुप्त इलाज मिल रहा है। और मद्यमबर को सस्ती दवाई मिल रही है। सस्ती सरजरीव प्लब्द कराई जा रही है। सरकार की कोशिसों से बिजली से लेकर मोबाईल फोन तक उस पर खर्च बहुत कम हुआ है। एजुकेशन लोन से लेकर होम लोन तक ब्याज की दरे कम की गई है। ये भी पहली बार हुआ है जब रेडी, ठेले, ठेरी वाले छोटे उद्यमों को बैंकों से सस्ता रण उपलब्द कराया गया है। यही तो सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास है। भाईयों और बहनों, यह जो रिफोर्म्स बीते कुछ समय के लिए, कुछ समय से किये जा रहा है। उनसे देश में नया आत्म विश्वास आया है। विशेश तोर पर देश की बहनों, बेटियों तक जिस प्रकार सरकारी लाप पहुचा है। वो सच मुच मैं है। अगर बारिकियों में जाएंगे तो आपको भी संतोस देगा। पहले की तुलना में आपके अंदर भी एक नया विश्वास परेगा। हर रोज दूर सुदूर से अनेच चिठिया मुझे मिल रही है। मिडिया के माद्यम से बहनों बेटियों की भावनाय मुझे तक पहुच रही है। माताओ बहनों के इसी आशिरवात से मैं स्वाकई भाव विभोर हूँ। देश की बहनों बेटियों, देश की युवाओं, देश की किसानों, देश के स्वमिकों, कर्मचारियों, व्यापारियों का विश्वास बीते हर चुनाओं में दिख रहा है। यूपी सहीत देश के कोने कैनों में चुनाओं के नतीजों में विश्वात जलक रहा है। दो-तिन दिन पहले तेलंगाना में, हाइदराबाद में, गरीब और मद्यम वर्गने सरकार के प्रयासों को अभुत्पूर्वा अशिरवात दिया है। आपका साथ और आपका समर्तन ही मेरी प्रेणा शक्ती है। देश्वास्यों की छोटी से छोटी खुसी मुझे नए-नए काम करने की हिम्मत देते हैं। नए इनिशेटिव लेने की ताकत देते हैं। ताकि मैं आपकी भलाई के लिए और ज्यादा कर सकूँ। आत्मनिर भरता का यह आत्म विश्वास। यूही निरंतर मजबूस होता रहें। विकास के कार्य ऐसे ही बढ़ते चलें। इसी कामना के साथ आपको मेट्रो प्रोजेक्ट की फिर से बहुत बदाई। प्रोजेक्ट